नमस्कार दोस्तों मैं रण सिंग्पोवर और आप देख पा रहे हैं इसमें पी एम अपो नियूज बता दें हमारे सामने विश्णोई समाज से धरम से जुड़े हुए संत हैं अनुपदाजी माराज इन से बात करेंगे नियून परणा माराजी विश्णोई समाज से जुड़े हुए हैं और विश्णोई समाज समाज की अपनी फर्मप्रा है जिसको लेकर पी समाज चलता है तो आज समाज के अंदर काफी वर्ज़ताना चका है समाज क्या नज़र आता रटकता हुए प्राइबरन को बचाने के लिए और इस समाज की हुआ है जो कुछ बढ़के हुए है जैसे समेट नसा आधी के अंदर बहुत ज़्यादा बढ़के हुए लेकिन फिर भी वह तो बहुत कम है और उनसे ज़्यादा आध समाज ने बहुत तरकी की है और सबसे ज़्यादा जो तरकी विष्णवि समाज के लोगों लिए वो IPS, RSS के अंदर बहुत ज़्यादा हमारे आध समाज के UiR है लेकिन जो बटग रहे हैं उनसे मेरा निवेदन भी है और मैं आज जोड़कर विंती भी उनसे कर रहा हूँ कि आप जिस रस्ते पे जा रहे हैं वो रस्ता हमारा नहीं है क्योंकि गुरु जंबेशर भगवान ने हमें एक अच्छी पवित्र संसकार देकर एक अलग से जिस परकार को कहें कि खेत के बाहर अवारा पस्तु से बचाने के लिए बाड़ बनाई जाती है उसी परकार से आज से साधे फांसो साल के लए गुरु जंबेशर भगवान ने कवित्तर समाज की स्ताबना की थी कुछ लोग बटके हैं लेकिन आज बहुत इंती कर रहा है समाज और उसके लिए जो बटक रहे हैं उनके लिए सबसे बड़ी एक जो कमी थी वो है कुछ सिक्षण जो आज समाज के अंदर विद्याले नहीं है तो मेरा समाज की जो दिखने भी गन्माने लोग है हमारे जैसे खुजी विष्णोई है सरंग्शक है उनसे मेरी कई बार बात हुई है और उनको मैंने ये भी गाय कि एक विद्याले होना जरूरी है और मेरे पजम पूजे सद्गुरु देव अजारे सुदेवारंजी साला सर विष्णोई आसरम उन्होंने एक मोहीब चलाई है विष्णोई चेतना मंच के नाम से संक्षन बनाकर और उसके अंदर गाम गाम और हर जगे जाकर वो लोगों को विष्णोई चेतना मंच अधियाब हो रहा है और मैं भगवान का अशिर्वाद इसी परकार से अगर बना रहा तो बहुत जल्द विष्णोई समाज का नाम पूरे वर्ड के अंदर इस परकार से अमर्सा देवी माने बेमस किया था उसी परकार से इस समाज के यूवा बहुत जल्द इतना नाम